Hello dear students, welcome back to my channel Ajeet study centre. तो आज के इस वीडियो में हम लोग होली पर 10 वाक्य निबंध सीखने वाले हैं, तो आप इस वीडियो को पूरा अंत तक ध्यान से देखिए। होली पर 10 वाक्य निबंध में हमारा पहला वाक्य है, होली भारत देश का एक लोकप्रिय त्योहार है। दूसरा, इसे रंगों का त्योहार के नाम से भी जाना जाता है। तीसरा, यह त्योहार प्रतिवर्ष फाल्गुन मास की पूर्णिमा को मनाया जाता है। चौथा, होली का त्योहार पूरे भारत देश में बहुत धूमधाम से मनाया जाता है। पांचवा, होली का त्योहार मुख्य रूप से हिंदुओं का त्योहार है, परंतु इसे सभी धर्म के लोग मनाते हैं। छठा, होली का त्योहार अत्यंत खुशी और उल्लास के साथ मनाया जाता है। सातवां, इस अवसर पर सभी के घरों में विभिन्न प्रकार के स्वादिष्ट पकवान बनाए जाते हैं। आठवां, इस दिन सभी एक दूसरे को रंग और गुलाल लगाते हैं। नौवां, यह त्योहार प्रेम और भाईचारे का संदेश देती है। दसवां, होली बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक है। तो स्टूडेंट्स, ये रहा हमारा होली पर 10 वाक्य निबंध। मैं इस निबंध को एक बार पुनः दोहरा देता हूँ ताकि आपको अच्छे से याद हो जाए। पहला, होली भारत देश का एक लोकप्रिय त्योहार है। दूसरा, इसे रंगों का त्योहार के नाम से भी जाना जाता है। तीसरा, यह त्योहार प्रतिवर्ष फाल्गुन मास की पूर्णिमा को मनाया जाता है। चौथा, होली का त्योहार पूरे भारत देश में बहुत धूमधाम से मनाया जाता है। पांचवा, होली का त्योहार मुख्य रूप से हिंदुओं का त्योहार है, परंतु इसे सभी धर्म के लोग मनाते हैं। छठा, होली का त्योहार अत्यंत खुशी और उत्साह के साथ मनाया जाता है। सातवां, इस अवसर पर सभी के घरों में विभिन्न प्रकार के स्वादिष्ट पकवान बनाए जाते हैं। आठवां, इस दिन सभी एक दूसरे को रंग और गुलाल लगाते हैं।
नौवां, यह त्योहार प्रेम और भाईचारे का संदेश देती है। दसवां, होली बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक है। तो स्टूडेंट्स, I hope कि आपको होली पर 10 वाक्य निबंध अच्छे से समझ में आ गया होगा और आपको अच्छे से याद भी हो गया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को Subscribe करना ना भूलें। धन्यवाद।